प्रणाम, सत्य की विजय यात्रा में भाग लें। जैसा कि मैं अपनी पिछली टॉक में बता चुकी हूँ कि 21वीं सदी में सत्य का बोलबाला रहेगा। सत्य का बीज जो कि सभी में है, वह स्फुरित हो गया है। उसे अब नर्चर करने की आवश्यकता है, जिससे कि उसके तने में मजबूती आ सके और वह सदी का अंत आते आते पूर्ण रूप से पुष्पित व फल्लवित हो सके। 21वीं सदी के 22 वर्ष निकल चुके हैं, मतलब एक चौथाई निकल चुकी है, जिसमें सत्य का बीज स्फुरित हो गया है। आने वाले 50 वर्षों में सत्य को पोषित करने के लिए हमें अपने प्रयासों में वृद्धि करनी होगी। सत्य के बीज का स्फुरण स्वतः नहीं हुआ है, उसके लिए पिछली पीढ़ियों ने अपना अद्भुत योगदान दिया है। उनमें से एक है मीना ओम जी, जिन्होंने प्रणाम अभियान द्वारा सत्य, प्रेम, कर्म और प्रकाश के मार्ग से सत्य को पोषित किया। इसी प्रसंग को बढ़ाते हुए हमने प्रसंग प्रणाम से प्रणव तक सत्य की विजय यात्रा प्रारंभ की है। इसमें वैसे तो कोई भी व्यक्ति सहयात्री बन सकता है, परंतु हमने कक्षा छह, सात, आठ के विद्यार्थियों को विशेष रूप से चुना है, क्योंकि इस उम्र के बच्चों में सेल्फ एस्टीम, आत्मसम्मान का विकास हो रहा होता है। आत्मसम्मान का सही विकास और रक्षा सत्य से ही हो सकती है। कक्षा छह, सात, आठ के विद्यार्थियों की उम्र है जब उनमें सेल्फ एस्टीम, आत्मसम्मान का सॉफ्टवेयर प्राकृतिक रूप से डाउनलोड हो रहा होता है। देखना ये है कि उनके लिए हम सत्य की, असत्य की या दोनों के बीच की कोई ऐप किससे वे इंस्टॉल करने का प्रावधान रखते हैं। आजकल हम युवाओं में विषाद व आत्महत्या, अब तो हत्याएँ भी करना भी सुन रहे हैं, जो चिंता का विषय है। उसका कारण सिर्फ सत्य को सही समय पर पोषित नहीं किया गया, यही एक है। हम अपना योगदान दें, आने वाली पीढ़ियों को सही मार्गदर्शन दें, जिससे वे अपनी सेल्फ एस्टीम का पूर्णतः विकास कर आनंदित जीवन जिए। प्रसंग प्रणाम से प्रणव तक इस सत्य की विजय यात्रा में भाग लें। इसका उद्देश्य मानवता की सेवा, सत्य चेतना जागृत कर सत्य की स्थापना करना है। इससे क्या होगा? विद्यार्थी स्वधर्म निभाते हुए परम धर्म निभाना सीखेंगे। प्रत्येक प्राणी में प्राकृतिक रूप से सत्य का बीज पड़ा हुआ है। मायावश वह उस बीज को पोषित नहीं कर पाता है और अपने असली स्वरूप को नहीं पहचान पाता।
सा विद्या वा विमुक्तये, विद्या वही है जो मुक्त करे। संगीत सत्य को जागृत और पोषित करने की अद्भुत कला है, जो स्वयं को स्वयं से मधुर संबंध स्थापित कर परम सत्य का अनुभव करवाती है। इसीलिए हमने इसका माध्यम संगीत रखा है। क्या करना है? आपके विद्यालय के कक्षा छह से आठ के सभी बच्चों को भाग लेना है। गीत को प्रतिदिन की प्रार्थना सभा में गाएँ, जिससे अन्य कक्षाओं के बच्चे भी सीख सकें। सत्यमेव जयते गीत गाते हुए बच्चों का वीडियो हमें ईमेल करें 28 फरवरी 2023 तक। 21 मार्च 2023 को दिन में 12 बजे अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर ऑनलाइन सत्यमेव जयते का गीत एक साथ गाया जाएगा। भाग लेने वाले पहले सौ विद्यालयों के विद्यार्थियों को व विद्यालय की पुस्तकालय के लिए मीना ओम जी की सत्य प्रणाम पुस्तिका प्रसंग वशिष्ठ चैरिटेबल ट्रस्ट की ओर से दी जाएगी। हमें पूर्ण विश्वास है कि गीत सीखने के पंद्रह दिन बाद बच्चों के व्यवहार में ही नहीं, बौद्धिक विकास में भी सकारात्मक प्रभाव देखने को मिलेगा। सत्यमेव जयते, प्रसंग प्रणाम की पुकार सुने। सत्य की विजय यात्रा में भाग लें, प्रणव तक पहुँचे। सत्य की सहयात्री Renu Vashistha, managing trustee, Prasang Vashisht charitable trust.